अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, N M D academy girls hours में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको इस वीडियो की कोई भी चीज़ समझ आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स, फेलोज और उन स्टूडेंट्स के साथ इसको शेयर करें जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स में, हमने 200 MCQs का टास्क रखा था जिसमें हमारे पास 50 MCQs हो चुके हैं। नेक्स्ट 51 MCQs से हम स्टार्ट करेंगे कि after 10 years of careful work Sanger concluded, यानी 10 साल की मेहनत के बाद एफ सेंगर हमारे पास जो साइंटिस्ट हैं उन्हें ये पता चला कि इंसुलिन के पास 51 अमाइनो एसिड्स हैं जो दो चेन्स में अरेंज्ड हैं। एक चेन के पास 21 अमाइनो एसिड है और दूसरी चेन के पास thirty two, uh, sorry, thirty amino acids हैं। 21 और 30 अमाइनो एसिड की चेन्स होते हैं वो दोनों मिलके किस बॉन्ड के जरिए से मिलकर बनी हुई है, डाइसल्फाइड ब्रिजेस के जरिए से आपस में अटैच्ड हैं। हीमोग्लोबिन के मॉलिक्यूल के बारे में बताया जा रहा है कि हीमोग्लोबिन में दो अल्फा चेन्स होती हैं और दो बीटा चेन्स होती हैं। एक अल्फा चेन में 141 अमाइनो एसिड्स है और एक बीटा चेन में 146 अमाइनो एसिड्स है। यानी अगर आपको दो अल्फा चेन्स का हिसाब लगाना है तो आप 141 मल्टीप्लाई बाई 2 कर देंगे और बीटा चेन्स के लिए भी आप one sixty, one forty six multiply by two कर देंगे तो आपको दो चेन्स के पता चल जाएगा कि हीमोग्लोबिन में दो अल्फा चेन्स और दो बीटा चेन्स में कितने अमाइनो एसिड्स मौजूद हैं। एमसीक्यूज नंबर 53 में कहा जा रहा है कि size of protein molecule is determined by the type of amino acid and number of amino acid comprising of that protein molecule. Protein के मॉलिक्यूल का हम साइज कैसे डिटरमाइन करते हैं कि कितनी अमाइनो एसिड की कौन सी टाइप मौजूद है और कितने अमाइनो एसिड्स यहाँ पे मौजूद हैं, तब हमें प्रोटीन के मॉलिक्यूल का साइज पता चल सकता है। एमसीक्यूज नंबर 54 में बताया जा रहा है कि primary structure comprise number and sequence of the amino acid in protein molecule. Primary structure में नंबर भी मौजूद होता है अमाइनो एसिड का और सीक्वेंस भी मौजूद होता है अमाइनो एसिड का, तब जाके वो प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन बन सकता है। एमसीक्यूज नंबर 55 में बताया जा रहा है कि proteins are present in all types of cell and all parts of the cell. Proteins सब टाइप्स ऑफ सेल में भी पाए जाते हैं और सब पार्ट्स ऑफ द सेल में भी पाए जाते हैं, इसको हम एमसीक्यूज कह सकते हैं। नेक्स्ट, यानी आप कह सकते हैं कि प्रोटीन सेल के, सेल के हर हिस्से में भी पाया जाता है और सेल की हर किस्म में भी पाया जाता है। एमसीक्यूज नंबर 56 में बताया जा रहा है कि फॉस्फोलिपिड का मॉलिक्यूल आपके पास मौजूद है, आपने इसे लेबल करना है। ये आप देखते हैं ये हेड पोर्शन है और ये आप देखते हैं ये टेल पोर्शन है। हेड के पोर्शन में आप देखते हैं कि हेड के पोर्शन का हम पोलर कहते हैं और टेल के पोर्शन को आप नॉन, नॉन पोलर कहते हैं। हेड के पोर्शन में आपके पास फॉस्फेट मौजूद होता है और टेल के पोर्शन में आपके पास फैटी एसिड मौजूद होता है। तो आप फॉस्फोलिपिड को यहाँ पे गोया देख सकते हैं कि आप तीन तरह से इसकी लेबलिंग कर रहे हैं। एक ये हेड है और टेल है, हेड पोलर है और टेल नॉन पोलर है। हेड के पास फॉस्फेट ग्रुप है और टेल के पास फैटी एसिड रीजन है। तो तीन तरह से हमने इसकी लेबलिंग की है यहाँ पे। एमसीक्यूज नंबर 57 में कहा जा रहा है कि heat capacity is the amount of heat required to raise the temperature of 1 gram of water by 1 degree centigrade up to 15 to 16 centigrade. कहा जा रहा है कि हीट कैपेसिटी वो अमाउंट है हीट की जो टेम्परेचर, जो 1 ग्राम ऑफ टेम्परेचर को इंक्रीज करने के लिए इस्तेमाल की जाती है up to 15 to 16 centigrade. MCQs number 58 में बताया जा रहा है कि water is an excellent solvent. Water excellent solvent क्यों है? Due to the polarity and hydrogen bonding. Hydrogen bonding और पोलैरिटी, पोलैरिटी की वजह से जो है वो वाटर एक्सीलेंट सॉल्वेंट हो सकता है।
All chemical reactions are catalysed by enzymes, यानी आपकी बॉडी में जितने भी फंक्शंस, जितने भी केमिकल रिएक्शंस परफॉर्म किए जा रहे हैं, मेटाबॉलिज्म में जितने भी रिएक्शंस हो रहे हैं, वो सब के सब इंजाइम्स कर रहे हैं। एमसीक्यू नंबर 60 में कहा जा रहा है कि enzymes work in aqueous environment, enzymes होता है वो हमेशा से एक्वस एनवायरनमेंट में काम करते हैं। एमसीक्यूज नंबर 61 में बताया जा रहा है कि फैट्स इनसोल्यूबल होते हैं वाटर में, लेकिन फंक्शन क्या है फैट का, यह आपके सेल में कंपार्टमेंट्स बनाने का काम करते हैं और यह आपकी मेम्ब्रेन को मेंटेन काम मेंटेन करने का काम भी करते हैं। एमसीक्यूज नंबर 62 में कहा जा रहा है कि all chemical reactions occur in aqueous media because, हाँ सारे के सारे रिएक्शन जो होते हैं एक्वस मीडिया में या वाटर में हो, जो वाटर में होते हैं, तो वो क्यों होता है वाटरी वाटरी एनवायरनमेंट में ऐसे पास, इसलिए हमारे पास रिएक्शन हो रहा है कि water molecules move randomly and are in more favourable state to react with other molecules. Water molecules एक तो हमारे पास जल्दी जल्दी मूव करने का काम करते हैं, ट्रांसपोर्ट जल्दी हो जाते हैं और ये इतनी फेवरेबल स्टेट में हो सकते हैं कि अदर मॉलिक्यूल्स के साथ भी रिएक्ट कर सकते हैं। एमसीक्यू नंबर 63 में कहा जा रहा है कि major source of carbohydrates, carbohydrates की मेजर सोर्स क्या, तो आप उसे ग्रीन प्लांट्स भी कह सकते हैं। Primary product of photosynthesis, photosynthesis का प्राइमरी प्रोडक्ट क्या कार्बोहाइड्रेट्स। आपको पता है कि हम कार्बन डाइऑक्साइड को, जो हमारे पास फोटोसाइंथेसिस का डार्क रिएक्शन होता है, डार्क रिएक्शन में हम कार्बोहाइड्रेट्स को रिड्यूस करते हैं तो हमारे पास कार्बोहाइड्रेट बनता है, जिसे हम ग्लाइसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट कह सकते हैं। चैप्टर नंबर फोर बायोएनर्जेटिक्स में हम इसको अच्छे से स्टडी कर चुके हैं, तो आप उसको प्ले लिस्ट में सर्च करके इस वीडियो को देख सकते हैं, जिसमें फोटोसाइंथेसिस के प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बोहाइड्रेट बन रही है हमारे पास। एमसीक्यू नंबर 65 में कहा जा रहा है कि rate of glycolipid and glycoprotein is, glycolipid और ग्लाइकोप्रोटीन का रोल क्या होता है। एक तो ये बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन के कंपोनेंट्स होते हैं, यानी बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन में कंपोनेंट के तौर पे काम करते हैं, और स्ट्रक्चरल रोल भी हो सकता है in the extra cellular matrix of animal and bacterial cell wall. Bacteria के सेल वॉल में और एनिमल्स के मैट्रिक्स में इनका स्ट्रक्चरल रोल भी हो सकता है, यानी ये स्ट्रक्चर के तौर पर भी काम कर सकते हैं। Which of the following which of the following monosaccharide is rare in nature, हमारे पास कौन सा मोनोसेक्राइड जो है वो रेयर अमाउंट पे मौजूद है, टेट्रोसिस। सिर्फ और सिर्फ कुछ बैक्टीरिया में हमें टेट्रोसिस मिल सकता है। एमसीक्यू नंबर 67 में कहा जा रहा है कि how many carbon atoms in monosaccharide have OH group, all except one, which हमारे पास जो एक कार्बोहाइड्रेट कार्बन बच जाता है मोनोसेक्राइड्स में, उसके पास एल्डिहाइड या कीटोन ग्रुप होता है। मैं अभी आपको बुक में दिखा देती हूँ इसे। ये देखिएगा जी, मेरे पास एक कार्बोहाइड्रेट मौजूद है या एक मोनोसेक्राइड हम इसे कह सकते हैं, एक मोनोसेक्राइड मौजूद है, इसमें जितने भी कार्बन है उनके पास हाइड्रोक्साइल ग्रुप मौजूद है। ये देखिए कार्बन नंबर टू पे भी OH मौजूद है, कार्बन नंबर थ्री पे भी OH मौजूद है, लेकिन एक ऐसा कार्बन होता है जिस पे हाइड्रोक्साइल ग्रुप मौजूद नहीं होता, बल्कि उस पर एल्डिहाइड ग्रुप या कीटोन ग्रुप मौजूद होता है। एग्जाम्पल नंबर टू में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिएगा कार्बन नंबर थ्री पे भी मेरे पास जो है वो OH मौजूद है, कार्बन नंबर वन पे भी OH मौजूद है, लेकिन एक कार्बन ऐसा है जिसके पास मेरे पास कीटोन ग्रुप मौजूद है, यहाँ पे जो है वो OH ग्रुप मौजूद नहीं है। तो उम्मीद है अब आपको ये एमसीक्यूज अच्छे से समझ आ गया है। लिखे कि for the synthesize of ten gram of glucose how much solar energy is used. दस ग्राम ऑफ ग्लूकोज को बनाने के लिए कितनी एनर्जी यूज है, होती है, seven one seven point six kilo calories. Seven point seven point six kilo calories जो एनर्जी है वो आपके पास ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में स्टोर होती है in the form of chemical energy, और जब आपकी बॉडी में हाइड्रोलिसिस होती है तो ये एनर्जी हर सेल को प्रोवाइड कर दी जाती है।
Percentage of glucose in the blood, आपके ब्लड में ग्लूकोज की कितनी परसेंटेज है तो 0.08%। MCQs नंबर 70 में कहा जा रहा है regulation of the heat is caused by the heat of vaporization. Heat को रेगुलाइज, रेगुलराइज करने का काम जो है वो हीट ऑफ वेपराइजेशन जो प्रॉपर्टी है वाटर की वो करती है। MCQs नंबर 71 में कहा जा रहा है कि which of the following is most important hexose, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हेक्सोज कौन है हमारे पास, तो हम उसे ग्लूकोज कहते हैं। डब्ल्यू ओ एफ मैंने यहाँ पे लिखा है, W for which, O for of, which और एफ फॉर फॉलोइंग। तो विच ऑफ द फॉलोइंग मैंने इसको शॉर्ट वर्ड में कन्वर्ट कर दिया कि which of the following is most important hexose, तो हम उसे ग्लूकोज कह सकते हैं। MCQs नंबर 71 में कहा जा रहा है कि heat is produced by the oxidation. Heat जो होता है वो रिडक्शन रिएक्शन नहीं है बल्कि heat is produced by production of the heat is an oxidation reaction आप कह सकते हैं। MCQs नंबर 72 में कहा जा रहा है कि ग्रीन प्लांट्स में ग्लूकोज कैसे बनता है, C six H twelve O six हम ग्लूकोज को कहते हैं। ग्लूकोज कैसे बनता है तो हम carbon dioxide from the air and water from the soil. अगर कार्बन डाइऑक्साइड हमारे पास एयर से आ रही है और वाटर सॉइल से आ रहा है तो हमारे पास ग्लूकोज बन सकता है। MCQs नंबर 73 में कहा जा रहा है कि where glucose is found naturally, glucose naturally कहाँ पे पाया जाता है तो ग्रीन प्लांट्स पे पाया जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली, uh, प्लांट्स का जो होता है वो खाना ही ग्रीन प्लांट्स होता है, सॉरी ग्लूकोज होता है। MCQs नंबर 74 में कहा जा रहा है कि फोटोसिंथेसिस एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस है। MCQs नंबर 75 ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, डेक्सट्रिन पॉलीसेक्राइड है ये। Which of the following has high molecular weight compound, ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं कि ये पॉलीसेक्राइड है। Which of the following is most familiar disaccharide, इसको भी हम पहले स्टडी कर चुके हैं, सुक्रोज या sugar cane. Next MCQs number 78 में कहा जा रहा है कि ग्लूकोज और फ्रुक्टोज जो होता है वो रिड्यूसिंग इन नेचर में, रिड्यूस हो रहे हैं नेचर में। MCQs नंबर 79 में कहा जा रहा है कि chief form of the carbohydrate, carbohydrate की चीफ फॉर्म क्या है, ग्लाइकोजन कहते हैं। MCQs नंबर 80 में कहा जा रहा है कि सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे कॉमन फॉस्फोलिपिड कौन सा है, तो उसे हम फॉस्फो, फॉस्फेटिडाइल कोलिन यानी लेसिथिन भी कह सकते हैं। फॉस्फेटिडाइल कोलिन का दूसरा नाम जो होता है वो लेसिथिन होता है। फॉस्फोलिपिड की कंपोजिशन यानी फॉस्फोलिपिड को कैसे मिलकर बनता है तो ग्लाइसरोल। फॉस्फोलिपिड की कंपोजिशन में तीन थिंग्स इन्वॉल्व हैं, तीन चीज़ें इन्वॉल्व हैं। नंबर 1 ग्लाइसरोल, नंबर 3 क्या फॉस्फेरिक एसिड और सी थ्री ऑफ ग्लाइसरोल। ग्लाइसरोल के सी कार्बन नंबर 3 पे फॉस्फेरिक एसिड मौजूद होना चाहिए और नंबर 3 हमारे पास फैटी एसिड्स। तो टोटल फॉस्फोलिपिड की कंपोजिशन में हमारे पास तीन चीज़ें मौजूद होती हैं। MCQs नंबर 82 में कहा जा रहा है कि polar head region of the phospholipid contains of phosphate. ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं, मैंने आपको फॉस्फोलिपिड लिपिड का भी स्ट्रक्चर बताया था अपनी पिछली वीडियो में। हमने वहाँ पे स्टडी किया था कि फॉस्फोलिपिड का जो पोलर रीजन होता है, हेड रीजन होता है, उसको हम वहाँ पे फॉस्फेट मौजूद होता है और फॉस्फोलिपिड का जो हमारे पास टेल रीजन है, जो नॉन पोलर रीजन है, वहाँ पे फैटी एसिड मौजूद होता है। हमने इसको स्ट्रक्चर में पूरा लेबल करके देखा था, लेबलिंग वाली MCQs आप देख सकते हैं पिछली वीडियो में। MCQs नंबर 84 में देखा है कि where choline is attached in the phosphatidic acid, phosphatidic acid के साथ कोलिन कहाँ पे अटैच होता है तो फॉस्फेरिक एसिड के ऊपर अटैच होता है। MCQs नंबर 85 का आधार के base of differentiation of R group, R group को हम कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं, यानी हम अमाइनो एसिड जो प्रोटीन में हमारे पास अमाइनो एसिड मौजूद होता है वहाँ पे हम आर ग्रुप को कैसे डिटरमाइन कर सकते हैं, कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं, तो नेचर या type of R group, R group की नेचर क्या है और या टाइप क्या है, इसके जरिए से हम इसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं।
एमसीक्यू नंबर 86 में कहा जा रहा है most important component of triglyceride is triglyceride का सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कौन सा है? हमारे पास फैटी एसिड है। Composition of acyl glycerol acyl glycerol में फैटी एसिड या ग्लाइसरोल मौजूद होता है। ग्लाइसरोल की जगह आप देख सकते हैं कि कभी कहीं पे अल्कोहल भी मेंशन हो सकता है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्लाइसरोल जो होता है वो ट्राई हाइड्रोक्सी हमारे पास अल्कोहल होता है। ऐसा अल्कोहल है जिसमें तीन हाइड्रोक्साइल ग्रुप मौजूद हैं। तो फैटी एसिड या ग्लाइसरोल या फैटी एसिड या अल्कोहल आपके पास कहीं पर लिखा हुआ आपको नजर आ सकता है। एटी एट एमसीक्यूज में कहा जा रहा है कि acyl glycerol are the esters of fatty acid plus alcohol. Acyl glycerol जो होते हैं वो फैटी एसिड और अल्कोहल के में से मिलकर बनते हैं। यही चीज़ हमने ऊपर भी डिस्कस की है। स्टेरिफिकेशन का जो रिएक्शन होता है ये एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है। इसमें आपको याद रखना कि ओ एच जो हमारे पास हाइड्रोक्साइल ग्रुप है वो अल्कोहल से रिलीज होता है और जो आपके पास हाइड्रोजन ग्रुप है वो एसिड से रिलीज होता है, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड से रिलीज होता है। तब हमारे पास ईस्टेरिफिकेशन होती है, यानी हमारे पास ईस्टर बनता है। एमसीक्यूज नंबर 90 में कहा जा रहा है fats and oils are not crystalline but under specific conditions they can be crystallized. Fats और क्रिस्टलाइन नॉर्मल तौर पे तो क्रिस्टलाइन नहीं होते हैं, लेकिन उन स्पेसिफिक कंडीशंस में उनको क्रिस्टलाइज्ड किया जा सकता है। एमसीक्यूज नंबर 91 में कहा जा रहा है कि fats and oils lighter than the water. Fats and oils होते हैं वो वाटर से लाइटर होते हैं और उनकी स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होती है वो 0.8 होती है। एमसीक्यू नंबर 92 में बताया जा रहा है कि मेल्टिंग पॉइंट, एमपी मैंने जो वर्ड यूज़ किया ये मेल्टिंग पॉइंट के लिए यूज़ किया है। Melting point of the palmitic acid, palmitic acid का जो मेल्टिंग पॉइंट है तो वो 63.1 डिग्री सेंटीग्रेड है और ब्यूटायरिक एसिड जो का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो माइनस एट सेंटीग्रेड है। 94 एमसीक्यू में बताया जा रहा है पाल्मिटिक एसिड और ब्यूटायरिक एसिड में से सबसे ज़्यादा सोल्यूबल कौन होता है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, तो हमारे पास पाल्मिटिक एसिड होता है। एमसीक्यूज नंबर 95 में बताया जा रहा है कि असाइल ग्लिसरॉल को हम ट्राई असाइल ग्लिसरॉल या ट्राई ग्लाइसराइड या न्यूट्रल लिपिड भी कह सकते हैं। और असाइल ग्लिसरॉल या ट्राई ग्लाइसराइड या न्यूट्रल लिपिड में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा होता है? फैटी एसिड होता है। एमसीक्यूज नंबर 97 में बताया जा रहा है कि fatty acid contain two to three carbon thirty sorry two to thirty carbon atoms in straight chain attach to the hydrogen and having an acidic group. Fatty acids में even number of carbon atoms मौजूद होते हैं 2 से लेकर 30 तक, और ये किसके साथ अटैच्ड होते हैं? या तो हाइड्रोजन एटम के साथ या एसिडिक ग्रुप के साथ अटैच्ड होते हैं। एमसीक्यू नंबर 98 में बताया जा रहा है कि फैटी एसिड्स के पास या तो डबल बॉन्ड होते ही नहीं है, यानी फैटी एसिड सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और अनसैचुरेटेड भी हो सकते हैं। अगर फैटी एसिड्स अनसैचुरेटेड है तो उनके, उनके पास कम से कम 6 बॉन्ड्स हो सकते हैं, 6 भी हो सकते हैं, 6 से कम भी हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम अमाउंट जो है वो 6 डबल बॉन्ड्स की है। एमसीक्यू नंबर 99 में कहा जा रहा है कि एनिमल्स में फैटी एसिड्स जो होते हैं वो स्ट्रेट चेन्स में पाए जाते हैं, लेकिन प्लांट्स में फैटी एसिड्स जो होते हैं वो ब्रांच या रिंग फॉर्म में पाए जाते हैं। एमसीक्यू नंबर 100 में हमारे पास बताया जा रहा है कि पाल्मिटिक एसिड जो होता है वो ब्यूटायरिक एसिड से ज़्यादा सोल्यूबल क्यों है। रीज़न ये है कि हमने रीज़न पढ़ चुके हैं, फेडरल की बुक में हमने स्टडी किया था उस टॉपिक में कि अगर हमारे पास जो है वो मेल्टिंग पॉइंट्स बढ़ते हैं या सोल्यूबिलिटी या हाइड्रोफोबिक सब्सटेंसेस, अगर हमारे पास कार्बन की चेन बढ़ती है तो इसके साथ हमारे पास मेल्टिंग पॉइंट, हाइड्रोफोबिक सब्सटेंसेस या सोल्यूबिलिटी जो होती है वो हमारे पास तीनों फैक्टर्स इंक्रीज करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मेल्ट पाल्मिटिक एसिड जो है वो उसमें 16 कार्बन मौजूद हैं और ब्यूटायरिक एसिड में 4 कार्बन मौजूद है। तो जाहिर सी बात है कार्बन की चेन बढ़ गई, कार्बन की चेन बढ़ गई तो मेल्टिंग पॉइंट भी पाल्मिटिक एसिड का ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा सोल्यूबल होगा और इसका हाइड्रोफोबिक नेचर भी ज़्यादा हो सकता है हमारे पास।
यानी मेल्टिंग पॉइंट्स के सॉरी कार्बन चेन के बढ़ने के साथ साथ हमारे पास मेल्टिंग पॉइंट, हमारे पास हाइड्रोफोबिक नेचर और हमारे पास जो तीसरी चीज़ हमारे पास आ जाती है सोल्यूबिलिटी, वो तीनों बढ़ते जाते हैं। हमने ये अच्छे से डिस्कस किया था टॉपिक में। इसके साथ ही मैं अपनी वीडियो से इजाज़त लेना चाहूँगी। उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया है। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।